नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और खास वीडियो में। आज हम बात करेंगे chanakya neeti के एक और महत्वपूर्ण विषय पर जो हर मर्द के लिए जानना बेहद जरूरी है। वो कौन सी तीन चीजें हैं जो अगर कोई मर्द अपनी औरत में देख ले तो वो कभी गरीब नहीं रहता। ये बातें न सिर्फ आर्थिक रूप से बल्कि मानसिक और भावनात्मक रूप से भी आपके जीवन को बेहतर बना सकती हैं। दोस्तों, वीडियो के मुख्य विषय पर आने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिले। chanakya neeti का महत्व। chanakya, जिन्हें Kautilya और Vishnugupta के नाम से भी जाना जाता है, एक महान विद्वान और रणनीतिकार थे। उनकी नीतियों ने न सिर्फ राजनीति बल्कि जीवन के हर पहलू को प्रभावित किया है। chanakya neeti हमें जीवन में सही और गलत का फर्क समझाने में मदद करती है। इन नीतियों में हमारे व्यक्तिगत, सामाजिक और पारिवारिक जीवन के लिए अमूल्य सीखें छुपी हुई हैं। chanakya ने हमेशा जीवन की सच्चाइयों पर जोर दिया है और उनकी नीतियां आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं जितनी तब थीं। खासकर जब बात औरतों के बारे में हो तो chanakya ने कई महत्वपूर्ण बातें बताई हैं जो एक मर्द को समझनी चाहिए ताकि वह अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि हासिल कर सके। औरत के बारे में chanakya के विचार। chanakya का मानना था कि औरत के कुछ विशेष गुण होते हैं जिन्हें समझना और पहचानना बहुत जरूरी है। औरत परिवार की धुरी होती है। उसका स्वभाव, उसका चरित्र और उसके निर्णय पूरे परिवार को प्रभावित करते हैं। इसलिए अगर कोई मर्द अपनी औरत की तीन चीजों को सही से देख ले, समझ ले, तो वह कभी गरीब नहीं होता। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि हम मुख्य बिंदुओं पर आएं, ये समझना जरूरी है कि गरीबी सिर्फ आर्थिक नहीं होती। मानसिक और भावनात्मक गरीबी भी उतनी ही खतरनाक होती है। इसलिए ये तीन चीजें आपके जीवन के हर पहलू को सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकती हैं। दोस्तों, आजकल के समय में जब लोग तेजी से अपनी जरूरतों को पूरा करने में लगे हुए हैं, तब रिश्तों की अहमियत कहीं खो सी गई है। रिश्ते, चाहे पति-पत्नी के हों, माता-पिता के हों या दोस्तों के, सबका एक महत्वपूर्ण स्थान होता है। एक खुशहाल और संतुलित जीवन के लिए जरूरी है कि हम अपने आसपास के लोगों के प्रति सही दृष्टिकोण रखें, खासकर अपने जीवन साथी के प्रति। chanakya neeti, जिसे हम सभी ने पढ़ा या सुना होगा, हर समय और हर परिस्थिति में हमारी मदद करती है। ये नीति न सिर्फ व्यक्तिगत विकास के लिए बल्कि पारिवारिक और सामाजिक संबंधों को भी सुधारने के लिए जरूरी होती है। आज की दुनिया में जहां सब कुछ तेजी से बदल रहा है, लोग नए जमाने की जीवन शैली अपनाने में लगे हुए हैं।
इस तेज रफ्तार जिंदगी में कई बार हम अपने जीवन के मूलभूत तत्वों को नजरअंदाज कर देते हैं। हम रिश्तों की गहराई और उनकी महत्ता को भूल जाते हैं। chanakya Neeti हमें यह सिखाती है कि जीवन में धन संपत्ति से भी ज्यादा जरूरी चीजें हैं। ये नीतियां हमें यह बताती हैं कि हमें अपने जीवन में किन चीजों पर ध्यान देना चाहिए, खासकर रिश्तों में, क्योंकि एक अच्छा रिश्ता आपके जीवन को सुख, शांति और समृद्धि से भर सकता है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण पति-पत्नी का रिश्ता होता है। एक औरत अपने परिवार का स्तंभ होती है। उसका स्वभाव, उसके विचार और उसकी भावनाएं पूरे परिवार को प्रभावित करती हैं। इसलिए यह जरूरी है कि एक मर्द अपनी औरत को सही से समझे और उसके भीतर छुपी हुई खूबियों को पहचाने। दोस्तों, अब हम बात करेंगे उन तीन चीजों की जो अगर कोई मर्द अपनी औरत में देख ले तो वो कभी गरीब नहीं होता। ये बातें chanakya Neeti के आधार पर बताई गई हैं और आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं। नंबर एक, औरत का धैर्य और सहनशीलता। धैर्य एक औरत का सबसे बड़ा गुण होता है। chanakya ने कहा है कि जिस मर्द की पत्नी धैर्यवान होती है वह कभी भी कठिन परिस्थितियों में हार नहीं मानता। एक धैर्यवान औरत अपने परिवार के लिए एक ढाल की तरह होती है। चाहे कितना भी बड़ा तूफान आ जाए, वह अपने धैर्य से उस परिस्थिति को संभाल लेती है। धैर्य न सिर्फ परिवार के आर्थिक संकटों में काम आता है, बल्कि यह मानसिक और भावनात्मक स्थिरता भी देता है। अगर कोई मर्द अपनी औरत में इस गुण को देख ले और उसे समझे तो वह कभी गरीब नहीं होता। उसकी औरत उसे हर कठिनाई से बाहर निकालने में मदद करती है, चाहे वो आर्थिक हो या मानसिक। धैर्यवान औरत का सबसे बड़ा उदाहरण तब मिलता है जब वह किसी मुसीबत या परेशानी के समय भी अपने पति का साथ नहीं छोड़ती। उसकी सकारात्मक सोच और सहनशीलता पूरे परिवार को एकजुट रखती है। इसलिए chanakya ने कहा है कि धैर्यवान औरत के साथ रहने वाला मर्द कभी असफल नहीं होता। नंबर दो, औरत की बुद्धिमानी। बुद्धिमानी एक औरत का दूसरा महत्वपूर्ण गुण होता है। chanakya ने कहा है कि जिस मर्द की पत्नी बुद्धिमान होती है वो कभी भी धन संपत्ति की कमी महसूस नहीं करता। बुद्धिमान औरत सिर्फ आर्थिक समझदारी नहीं रखती, बल्कि वह परिवार की हर छोटी बड़ी समस्या को भी आसानी से हल कर सकती है। एक बुद्धिमान औरत घर की व्यवस्थाओं को सही ढंग से चलाती है। वह न सिर्फ आर्थिक रूप से मर्द की मदद करती है, बल्कि उसे सही दिशा भी दिखाती है। chanakya ने यह भी कहा है कि एक बुद्धिमान पत्नी परिवार की नींव होती है। उसकी सोच और निर्णय लेने की क्षमता पूरे परिवार को सही दिशा में ले जाती है। बुद्धिमान औरत का एक और पहलू है उसकी दूरदृष्टि। वह न सिर्फ वर्तमान की समस्याओं का समाधान करती है, बल्कि भविष्य की चुनौतियों को भी पहले से ही समझ लेती है।
इसलिए अगर कोई मर्द अपनी औरत में इस बुद्धिमानी को देख लेता है तो वह कभी गरीब नहीं होता। नंबर तीन, औरत का प्यार और समर्पण। प्यार और समर्पण एक औरत का तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण गुण होता है। chanakya ने कहा है कि जिस मर्द की पत्नी प्यार और समर्पण से भरी होती है, वह जीवन में कभी निराश नहीं होता। एक समर्पित औरत अपने परिवार और अपने पति के लिए हर मुश्किल का सामना करने को तैयार रहती है। उसका प्यार न सिर्फ परिवार को जोड़कर रखता है, बल्कि कठिन परिस्थितियों में भी उसे उम्मीद और ताकत देता है। प्यार और समर्पण से भरी औरत अपने पति को हर वक्त सहारा देती है, चाहे परिस्थिति कैसी भी हो। उसका यह समर्पण परिवार की आर्थिक स्थिति को भी मजबूत करता है, क्योंकि वह हमेशा अपने परिवार की भलाई के लिए काम करती है। तो दोस्तों, आज हमने सीखा कि chanakya Neeti के अनुसार अगर कोई मर्द अपनी औरत में धैर्य, बुद्धिमानी और प्यार के गुण देख ले तो वह कभी गरीब नहीं होता। ये तीन गुण न सिर्फ आर्थिक स्थिरता लाते हैं, बल्कि जीवन के हर पहलू में आपको सफलता दिलाते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही रोचक और ज्ञानवर्धक वीडियो देख सकें।